अस्सलाम वालेकुम to all of you, welcome to C S S Forum. तो आज का इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि पाकिस्तान अपनी रिक्वायरमेंट से बारह हज़ार मेगावाट ज़्यादा बिजली प्रोड्यूस करता है। उसके बावजूद क्या वजह है कि हम ना सिर्फ लोड शेडिंग का सामना कर रहे हैं, बल्कि हमारी सप्लाई डिमांड से ज़्यादा होने के बावजूद हमारी बिजली के रेट दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम सारी रीजंस को देखेंगे कि पाकिस्तान की एनर्जी प्रॉब्लम्स क्या हैं, उनके इफ़ेक्ट क्या हैं और उसका सोल्यूशन क्या हो सकता है। साथ ही साथ इंस्टीट्यूशंस का क्या रोल रहा है, कहाँ से ये इशू ओरिजिनेट हुआ और बहुत कुछ। साथ ही साथ मैंने बहुत सारे फैक्ट्स भी ऐड किए हैं जो कि आपको करंट सिनेरियो के साथ अपडेट करेंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम करंट सिनेरियो को अगर देखें तो पाकिस्तान की इंस्टॉल कैपेसिटी जो है वो इस टाइम सैंतीस हज़ार मेगावाट है, जो कि हमारी रिक्वायरमेंट है पच्चीस हज़ार मेगावाट, वो भी मैक्सिमम। अगर आपको अंदाज़ा हो तो गर्मियों में हमारा यूजेज बढ़ जाता है, सर्दियों में यूजेज कम हो जाता है, तो ये मैक्सिमम डिमांड है। सर्दियों में हमारी डिमांड कम भी होती है, ठीक है। तो मैक्सिमम डिमांड हमारी पच्चीस हज़ार है, प्रोडक्शन हमारी सैंतीस हज़ार है। उसके बावजूद हम सिर्फ बाईस हज़ार मेगावाट बिजली ट्रांसमिट कर सकते हैं, क्योंकि हमारी ट्रांसमिशन लाइंस की कैपेसिटी जो है वो बाईस हज़ार है। इसका मतलब है कि हम जो है वो सैंतीस हज़ार मेगावाट प्रोड्यूस करने के बावजूद बिजली बाईस हज़ार से ज़्यादा ट्रांसमिट नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी ट्रांसमिशन लाइन की कैपेसिटी ही इतनी नहीं है। जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए मैं बता दूं कि बिजली जो है वो आप स्टोर नहीं कर सकते, तो जब स्टोर नहीं कर सकते तो बनाते साथ आपको ट्रांसमिट करनी होती है। ये ट्रांसमिट करने के लिए आपकी ट्रांसमिशन लाइंस बिछाई जाती हैं, उन ट्रांसमिशन लाइन की भी एक कैपेसिटी होती है। तो पाकिस्तान का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ट्रांसमिशन लाइंस का वो सफिशिएंट इनफ नहीं है, जिसकी वजह से हम ज़्यादा बिजली प्रोड्यूस करने के बावजूद उसको ट्रांसमिट नहीं कर सकते। अब हम देखते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जिससे हमारी जो बिजली प्रोड्यूस हो रही है। इस वक्त जो है वो फर्नेस ऑयल से हम चौदह परसेंट बिजली प्रोड्यूस करते हैं, नेचुरल गैस से इकतीस, कोल से सोलह परसेंट। अभी बहुत सारे हमारे सी पैक के अंदर प्रोजेक्ट लगे हैं, उसके बाद भी हम सोलह परसेंट पे आए। हाइड्रो इलेक्ट्रिक जो कि पानी से बनती है बिजली वो उनतीस परसेंट है हमारी, न्यूक्लियर से हमारी चार परसेंट है और रिन्यूएबल रिसोर्सेज से हमारी सोलर और विंड से पाँच परसेंट है। इससे आपको अंदाज़ा होगा कि हमारी जो बिजली है उसका मेजर जो फ्यूल है वो है फर्नेस ऑयल और नेचुरल गैस। उसके बाद सोलह परसेंट आपका कोल है जो कि आप अपना यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं। अच्छा, ये जो क्रूड ऑयल है ये भी आप इंपोर्ट कर रहे हैं। फिर आपका जो कोल है ये भी आप अपना कोल जो है वो यूज़ नहीं कर रहे हैं जो आपके थर के अंदर है, क्योंकि उसमें सल्फर कंटेंट ज़्यादा है। तो ये कोल भी आप जो है वो ज़्यादातर इम्पोर्ट करें इंडोनेशिया और अमेरिका से, सॉरी साउथ अफ्रीका से।
तो ये तो आगे आपकी सारी इंपोर्ट वाली चीज़ें, ठीक है। उसके बाद आपका हाइड्रो इलेक्ट्रिक है, जो ठीक है, आप पानी आपका जो है वो फ्लो कर रहा है आपके नॉर्थ से साउथ तक, तो ये आप यूटिलाइज कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ उनतीस परसेंट। तो ये प्रोपोर्शन बताने का मकसद ये है कि आपको पता लग जाए कि आपकी बिजली जो है वो हाईली डिपेंडेंट है इंपोर्ट के ऊपर, ठीक है जी। अब हम आते हैं कि ये ओरिजिन कहाँ से आया क्राइसिस का, क्राइसिस स्टार्ट कहाँ से हुआ। अगर हम सिक्सटीज़ में देखें, पाकिस्तान को हिस्टोरिकल ओवरव्यू देखें, तो सिक्सटीज़ में हमारे डैम्स बन रहे थे, ठीक है। सिक्सटी सेवन में गालिबन जो है वो हमारा एक डैम बना, आ, जो है वो मंगला डैम, फिर तरबेला हमारा सेवेंटी सिक्स में बना। तो उस टाइम हमारी हाइड्रो प्रोजेक्ट जो है वो बन रहे थे, तो हमारी पानी से बहुत ज़्यादा बिजली हमारी यूटिलाइज, हम जो है वो पानी के फ़्लो को यूटिलाइज़ कर रहे थे, क्योंकि हमारे नॉर्थ से जो है वो बहुत सारे रिवर्स जो है वो फ्लो करते हैं और वो साउथ तक अरेबियन सी तक आते हैं, तो उस पोटेंशियल एनर्जी को हम यूटिलाइज़ करके हाइड्रो प्रोजेक्ट बहुत सारे लगा सकते हैं अभी भी। तो हमने जो कंस्ट्रक्शंस किए हैं उस टाइम सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ में, वो हमारा दौर था। उसके बाद हमने सेवेंटीज़ के अंदर जो है वो न्यूक्लियर एनर्जी के ऊपर हम आए, हमारा कैनप इंस्टॉल हुआ, यानी कि हमने न्यूक्लियर एनर्जी के अंदर सेवेंटीज़ के अंदर जो है वो कदम रखा। उसके बाद एटीज़ में भी आहिस्ता आहिस्ता न्यूक्लियर में जो है वो एक्सपेंशन हुई, बहुत बहुत थोड़ी सी, लेकिन असल जो ओरिजिन था ये क्राइसिस का, ये स्टार्ट होता है नाइन्टीज़ से, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन रैपिडली इंक्रीज होती गई, लेकिन हमने जो है वो उस हिसाब से अपनी जो है वो तैयारियां नहीं की, हमने अपने प्रोजेक्ट्स नहीं लगाए। तो क्या हुआ, एक वक्त आया कि हमारे पास शॉर्टेज स्टार्ट हो गया। नाइन्टीज़ में हमारा शॉर्टेज स्टार्ट होता है, लेकिन नाइन्टीज़ की मैं आपको जो है वो बता देता हूँ कि हमारा फ्यूल मिक्स चार्ट क्या था। उस टाइम भी हम सिक्सटी परसेंट हाइड्रो पे रिलाई जो रिलायंस करते थे और फोर्टी परसेंट हमारा थर्मल एंड न्यूक्लियर था। थर्मल यहाँ पे आपका जो ऑयल एंड गैस है। तो यहाँ पे आपको अंदाज़ा होगा कि अभी तक हम जो है वो हाइड्रो पर चल रहे थे, और हाइड्रो की जो बिजली है वो इतनी सस्ती है कि एक या दो रुपए का यूनिट हमें जो है ना वो पड़ जाता है। मैं अभी आगे फर्दर इसकी डिटेल शेयर करता हूँ। तो ये हमारे जो है वो नाइनटीन्स के स्टैट्स थे। फिर नाइन्टीज़ में क्या हुआ कि हमारी शॉर्टेज हुई और हमने किए मेगा एम ओ you science, ठीक है, जिसको हम कहते हैं energy conversation conservation programme nineteen ninety four, ठीक है। उसमें हमने क्या किया कि हमने I P Ps के साथ एग्रीमेंट किया, इंडिपेंडेंट पावर प्लांट, यानी कि डिफरेंट कंपनीज जो हैं इन्वेस्टर्स को हम लेकर आए, जैसे अभी सी पैक में आ रहा है, तो उस टाइम भी हमने क्या किया कि हम डिफरेंट इन्वेस्टर्स को लेकर आए और हमारा जो प्रोपोर्शन था सिक्सटी फोर्टी का, सिक्सटी हाइड्रो फोर्टी हमारा थर्मल, वो कन्वर्ट हो गया थर्टी सेवेंटी में, यानी कि हमारा जो हाइड्रो था वो थर्टी पे चला गया और सेवेंटी पे हमारा थर्मल कैपेसिटी बेस यानी कि इंपोर्टेड फ्यूल पे हम चले गए। तो आपको हिस्ट्री बताती है कि हमें क्या आगे करना चाहिए और क्या नहीं। अब आपने ये तो देखा कि हम जो है वो हाइड्रो से इंपोर्टेड फ्यूल पे गए, उसके रेपरकशंस क्या हुए वो मैं आपको बताता हूँ, तो आपको अंदाज़ा होगा कि सी पैक में अब जो हम करने जा रहे हैं उसके रेपरकशंस क्या हो सकते हैं। इस तरह से आपने चीज़ों को रिलेट करना है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, नाइनटीन नाइंटी फोर में हमने तेरह हज़ार मेगावाट के सेवनटीन एम ओ यूज साइन किए। एम ओ यूज़ कहते हैं कि आपके जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग्स होते हैं, ठीक है। आपने उसमें से नाइनटीन आपके independent power plant project start हुए, जिनकी स्टार्ट इंस्टॉल कैपेसिटी थी थ्री थाउजेंड मेगावाट और इन्वेस्टमेंट थी आपकी चार बिलियन डॉलर की, ठीक है, जो एक्सपेंड हो गए फाइव थाउजेंड यानी कि सिक्स थाउजेंड मेगावाट तक। यानी कि आपने सिक्स थाउजेंड मेगावाट बिजली जो है वो I P P से लेकर अपना गुजारा चलाया और वो जो शॉर्टफॉल था उसको कवर किया। लेकिन वो जो शॉर्टफॉल था वो जो हमने कवर करने का तरीका अपनाया उसका अंजाम क्या हुआ, अब हम आगे देखते हैं। दो हज़ार पाँच में लेकिन आबादी हमारी बढ़ती रही, हमने फर्दर जो है वो आ, साथ में कोशिश नहीं की। दो हज़ार पाँच में हमारे पास सरप्लस बिजली थी चार सौ पचास मेगावाट, जो दो हज़ार सात में हमारी शॉर्टफॉल स्टार्ट हुआ दो हज़ार पाँच सौ मेगावाट और दो हज़ार दस में वो शॉर्टफॉल पाँच हज़ार पाँच सौ मेगावाट तक चला गया, क्योंकि हमने उसके बाद कोई कोशिश नहीं की, कोई पावर प्लांट, कोई छोटे बड़े प्रोजेक्ट नहीं लगे, जिसकी वजह से आबादी हमारी बढ़ती रही टू पॉइंट फोर परसेंट जो हमारा ग्रोथ रेट है उसके साथ। लेकिन हम जो है वो आ, अपने प्लांट्स नहीं लगाए, जिसकी वजह से हमारा शॉर्टफॉल बढ़ता चला गया। और दो हज़ार दस में अगर आपको याद हो तो अट्ठारह अठारह घंटे दो हज़ार बारह तेरह में जो है वो कंडीशन चली गई थी लोड शेडिंग की। तो फिर दो हज़ार बारह में हमने जो है वो विंड पावर के अंदर इंस्टॉलेशंस किए हैं, लेकिन ये बहुत छोटे से प्रोजेक्ट हैं, झम्पीर के पास जो है ये विंड एनर्जी प्रोजेक्ट लगे हमारे। फिर दो हज़ार तेरह तक हमारी जो कंडीशन है वो आपके सामने, और फिर तेरह के बाद हमने जाके चौदह पंद्रह में सी पैक के साथ दोबारा अपने एम ओ you sign किए, जिसमें तैंतीस बिलियन के प्रोजेक्ट्स हैं और उसकी जो कॉस्ट है वो जो है वो एस्टिमेटेड कॉस्ट, जो एस्टिमेटेड इसकी जनरेशन है वो दस हज़ार चार सौ मेगावाट है। अब आप एक चीज़ देखें कि हमने पहले नाइनटीन नाइंटी फोर में जो है वो एग्रीमेंट किया I P Ps के साथ, और फिर हमने दोबारा जो है वो एग्रीमेंट किए सी पैक के अंदर। नाइनटीन नाइंटी फोर में हमने क्या सीखा उसके ऊपर मैं बात करता हूँ अभी आ, आगे जाके।
अच्छा जी, अब हम देखते हैं reason behind the energy crisis, कि कहाँ से ये इशू बेसिकली क्या क्या रीजंस थे जिसकी वजह से ये इशू डिटेरियरेट होता चला गया सिचुएशन जो है हमारी। तो सबसे पहली चीज़ है पुअर गवर्नेंस। पुअर गवर्नेंस इसलिए क्योंकि अगर आप फ्यूल मिक्स देखें, आपका जो आपकी क्रूड ऑयल होता है उससे जो बिजली बनती है वो बारह से सत्रह रुपए पर यूनिट की बनती है, ठीक है। As compare to hydro generation, hydro generation जो है वो एक से दो रुपए पर यूनिट जो है वो बिजली प्रोड्यूस करता है। और जब हम जो है हाइड्रो से शिफ्ट हुए क्रूड ऑयल की तरफ तो हमने अपनी बिजली को महंगा कर दिया। तो पहला तो एक ये रीज़न था कि हमने जो जो कॉन्ट्रैक्ट किए उसके अंदर हमें इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए था कि हम जिस चीज़ पर शिफ्ट कर रहे हैं क्या वो कॉस्ट एफिशिएंट है। दूसरी चीज़ इनएफिशिएंट पॉलिसीज़ हमारी। जब हमने ये आईपीपीज़ के साथ जो है वो अपने एमओयू साइन किए तो हमने उनको बहुत फ्री हैंड दिया ताकि वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो हमारी तरफ इन्वेस्टमेंट के लिए। अगर जिन लोगों को नहीं पता उनको मैं बता दूं कि आईपीपीज़ जो होते हैं, इंडिपेंडेंट पावर प्लांट, उनके साथ हमारा ये मुआहिदा है कि अगर हम उनसे तेरह हज़ार वो बिजली प्रोड्यूस करते हैं और अगर हम उनसे तेरह हज़ार के बजाय सात हज़ार भी लेते हैं तो हमें उनको तेरह हज़ार के पैसे ही देने होंगे। क्यों? क्योंकि वो अवेलेबल हैं अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी के ऊपर, हम अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उनसे बिजली ले रहे हैं, तो हमारे लिए तो वो ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबल हैं थर्टी थर्टीन हंड्रेड मेगावाट के लिए ना, तो हमें यानी गवर्नमेंट को उसको तेरह सौ मेगावाट के लिए ही पे करना पड़ेगा। ये आईपीपीज़ के साथ हमारा अभी जो एग्रीमेंट चल रहा है, इससे आपको अंदाज़ा हो सकता है कि बिजली चाहे आप सात सौ ले रहे हो या आठ सौ की रिक्वायरमेंट हो, पैसे आपको तेरह सौ मेगावाट के देने हैं। यानी कि हमारी जो पॉलिसीज़ हैं वो इतनी ज़्यादा उनको फेवरेबल है कि उससे जो है हमारी इकॉनमी के ऊपर बर्डन पड़ रहा है। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरा हो गया fluctuation of oil price in the market. Market के अंदर ऑयल प्राइस ऊपर नीचे जाते हैं, तो जब ऑयल प्राइस ऊपर जाते हैं तो हमें यानी गवर्नमेंट को सब्सिडी देनी पड़ती है, ठीक है जी, और वो सब्सिडी देकर हमें कवर करवाना पड़ता है, और जिसकी वजह से हमारा जो है वो सर्कुलर डेप्ट बढ़ता चला जाता है। उसके ऊपर मैं आगे बात करता हूँ। तो ये भी एक रीज़न है जो आपकी Energy Crisis है उनके पीछे। अच्छा, उसके बाद आपके एजिंग ऑफ इक्विप, अच्छा इनएफिशिएंट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, एक तो उसकी कैपेसिटी जो है वो पूरी नहीं है, यानी कि इतनी कैपेसिटी नहीं है उसकी कि वो आपके मुल्क में पूरी बिजली पहुंचा सके, क्योंकि रिक्वायरमेंट अभी हमारी पच्चीस हज़ार है जो कि with the passage of time बढ़ती चली जाएगी। तो अगर हमने ट्रांसमिशन लाइन के ऊपर काम नहीं किया तो हमें आगे जो है फिर उसके भी मसाइल सामने आ सकते हैं।
तो हमारी एक तो डिस्ट्रीब्यूशन की कैपेसिटी कम है, दूसरा जो डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस हैं हमारी उनकी एजिंग हो चुकी है उन इक्विपमेंट्स की, उनके लॉसेस बहुत ज़्यादा हैं, लाइन लॉसेस बहुत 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 ज़्यादा हैं। और लाइन लॉसेस की एक रीज़न होती है कि उसकी जो आपके जो इक्विपमेंट होते हैं अगर उनकी एजिंग हो जाए या वो कोरोड हो जाए तो फिर जो है वो ज़्यादा लॉसेस करते हैं। इसी तरह से अगर कोई आ, कोई तार जो है वो कॉपर के बजाय वो उसमें एल्यूमिनियम डाल दिया जाए, जैसे हमारी अभी आपके घरों के सामने जो है वो कॉपर से एल्यूमिनियम में वायरिंग शिफ्ट हो गई है, तो वो भी जो है वो एल्यूमिनियम जो है वो ज़्यादा रेजिस्टेंस देता है और ज़्यादा लाइन लॉसेस देता है। तो हमारे जो लाइन लॉसेस हैं वो दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारी जो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है वो बिल्कुल भी एफिशिएंट नहीं है। फिर हम कॉपर पे थे पहले, कॉपर से एल्यूमिनियम पे आ गए, तो ये भी एक ड्रॉबैक हो गया। साथ ही साथ जो है वो आपको एजिंग को भी इम्प्रूव करना है और अपना इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप करना है, ताकि जो आपने इतने सारे पावर प्लांट लगा दिए हैं उनकी बिजली आप यूटिलाइज कर सकें, वरना आपको सिर्फ उनको पे करना पड़ेगा और आप उनकी बिजली जो है वो यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे, जैसा कि अभी हो भी रहा है। अच्छा, अब बात करते हैं इफेक्ट्स ऑफ Energy Crisis की, कि इफेक्ट क्या हो रहे हैं इस Energy Crisis की वजह से। The first one is declining industrial growth. अगर आपको इंडस्ट्री का ज़रा सा भी नो हो तो आपको पता होगा कि बिजली से जो है वो बिजली के ऊपर पूरा दारो मदार होता है एक इंडस्ट्री का, उसकी सारी प्रोडक्शन बिजली के ऊपर होती है, हैवी इक्विपमेंट्स होते हैं जो सब के सब बिजली के ऊपर चलते हैं। अगर आप बिजली की कॉस्ट बढ़ाएंगे तो प्रोडक्शन कॉस्ट ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी, और क्योंकि आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं कपड़ा और आप जो है वो आपकी टेक्सटाइल बेस्ड आपकी आपकी कुछ ना कुछ जो है वो प्रोपोर्शन है जो आपकी इकोनॉमी को स्ट्रेंथन करता है, तो फिर आप जो है जब आपका कपड़ा महंगा हो जाएगा तो फिर आप compete नहीं कर पाएंगे मार्केट में, आप एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे अपना कपड़ा, और इस तरह से आपकी एक्सपोर्ट भी जो है वो मुतासिर हो जाएगी। फिर साथ ही साथ जो है वो आपकी जो है वो जो लेबर कॉस्ट है वो भी बढ़ती चली जाएगी। तो इस तरह से क्या होगा कि आपकी जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है वो ऑटोमेटिकली जो है वो डाउन होती चली जाएगी, डिक्लाइन होगी, जो कि हो भी रहा है। और बहुत सारी इंडस्ट्रीज जो है वो हमारी शिफ्ट भी हो चुकी हैं बांग्लादेश की तरफ, क्योंकि बांग्लादेश में लेबर सस्ता है, वहाँ पे जो है वो कॉस्ट भी कम आ रही है उनको प्रोडक्शन की, तो वो वहाँ पे जो इंडस्ट्रीज शिफ्ट हो गई हैं, जैसे आपकी मिडास वगैरह और भी बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं। तो एक तो ये आपको ड्रॉबैक हो गया। दूसरा होगी आपकी अनएम्प्लॉयमेंट। जब आपकी इंडस्ट्रीज जो है वो ग्रोथ में नहीं होगी तो फिर वो डाउन साइजिंग करेंगे, और टेक्सटाइल सेक्टर में जब डाउन साइजिंग होती है तो पूरी पूरी जो है वो सेवेंटी सिक्सटी परसेंट जो है वो इन, इन, जो डाउन साइजिंग हो जाती है और सिक्सटी सेवेंटी परसेंट अनएम्प्लॉयमेंट कर दी जाती है वहाँ पे, तो आपकी अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो भी Energy Crisis की वजह से हो रही है। तीसरी चीज़ आपकी इफेक्ट ऑन एग्रीकल्चर सेक्टर।
एग्रीकल्चर के अंदर आपके बहुत सारे, जैसे आपके ट्यूबवेल्स हैं, ठीक है, इस तरह से आपके और भी इक्विपमेंट हैं जो कि आपकी एनर्जी के ऊपर डिपेंडेंट है। तो अगर आपकी एनर्जी जो है वो पूरी नहीं होगी तो फिर आपको एग्रीकल्चर सेक्टर भी आपका जो है वो अफेक्टेड होगा और आपकी एक जी डी पी का तकरीबन एटीन नाइनटीन परसेंट जो है एग्रीकल्चर पे बेस्ड करता है, तो वहाँ से भी आपकी जो इकॉनमी है वो बहुत ज़्यादा डाउन होती चली जाएगी। और यहाँ पे मैंने स्टैट्स शेयर किए हैं वर्ल्ड बैंक के, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि हमारी एग्रीकल्चर की जो शेयरिंग है ग्रोथ के अंदर वो दिन ब दिन कम होती चली जा रही है। इसके साथ इफेक्ट ऑन एजुकेशन सिस्टम है। अगर आपकी, अच्छा, इसकी सबसे बेहतरीन एग्जाम एग्जाम्पल आज की है। आज जो है वो डिस्टेंस लर्निंग की बात हो रही है, ठीक है, टेक्नोलॉजी की बात हो रही है कोविड नाइन्टीन की वजह से, और आने वाला दौर जो है वो टेक्नोलॉजी का ही है। तो अगर आपके पास बिजली ही नहीं होगी, आप टेक्नोलॉजी में कैसे एडवांसमेंट लाएंगे, टेक्नोलॉजी यूज़ कैसे करेंगे? आपके बच्चे जो है वो अंधेरों में मोमबत्तियां जला के पढ़ रहे होते हैं क्योंकि आपके पास बिजली नहीं होती है। तो अब ये बच्चे जो हैं ये कैसे अपना फ्यूचर सिक्योर करेंगे और एजुकेशन किस तरह से प्रमोट होगी, और जब डिस्टेंस लर्निंग का कॉन्सेप्ट जो कि आज इनग्रेन हो रहा है और आने वाले वक्त में इन्फ्यूज़ हो जाएगा सोसाइटी के अंदर, तो आप किस तरह से इस बढ़ती हुई डिमांड को कवर करेंगे एनर्जी की, क्योंकि आपके जितने भी गैजेट्स हैं, चाहे आपका लैपटॉप है, आपका मोबाइल है, आपके जो है वो कंप्यूटर है, कुछ भी है, वो आपका इलेक्ट्रिसिटी से चलेगा। अभी एनर्जी चाहिए आपको। अगर आपकी एनर्जी नहीं है तो आपकी डिस्टेंस लर्निंग जो है वो हैवीली इफेक्टेड होगी, यानी कि आपका एजुकेशन सिस्टम जो है वो बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होगा। Then आपकी डोमेस्टिक लाइफ है, आपके पास अगर बिजली नहीं है आप सो नहीं सकते, सोएंगे नहीं, ऑफिस में जॉब नहीं कर पाएंगे, एफिशिएंटली अपने आप को परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, तो ये भी एक इशू है। साथ ही साथ जो मजदूर तबका है वो जो है वो रात में अगर सो नहीं पाएगा, दिन में कैसे जो है वो अपनी रोज़ी की तरफ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं इफेक्ट। इसके साथ साथ कुछ और मेजर इफेक्ट्स हैं जिनको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक है आपका सर्कुलर डेप्ट। आपका सर्कुलर डेप्ट दो हज़ार उन्नीस में सत्रह सौ बीस मिलियन रुपए हो गया था, सत्रह सौ बीस मिलियन रुपए। ये सर्कुलर डेप्ट होता क्या है ये मैं आपको थोड़ी डिटेल में समझाता हूँ। सर्कुलर डेप्ट ये होता है कि जब आप गवर्नमेंट, अच्छा पहले तो आप इस साइकिल को समझें, आप जो है वो टैक्सेस देते हैं, ठीक है, उस टैक्सेस से आपका रेवेन्यू बनता है, उस रेवेन्यू से आपका बजट बनता है, उस बजट से आप जो है वो एलोकेट करते हैं डिफरेंट डिपार्टमेंट को पैसे। तो ये आपने टैक्स दिया, ये टैक्स गवर्नमेंट के पास गया, गवर्नमेंट इससे अपने बजट के थ्रू सब्सिडी देती है डिस्ट्रीब्यूटर्स को, ठीक है। ये डिस्ट्रीब्यूटर क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर ये पैसा देते हैं पावर जनरेशन कंपनीज को, और पावर जनरेशन कंपनीज ये पैसा फिर देती हैं ऑयल डिस्ट्रीब्यूटर्स को।
अब आपके यहाँ मसला ये है कि आप जो है वो, अच्छा पहले तो सब्सिडीज़ क्यों देनी पड़ती हैं? सब्सिडीज़ इसलिए देनी पड़ती हैं क्योंकि जब आपके क्रूड ऑयल की वैल्यू जो है वो ऊपर जाएगी तो गवर्नमेंट को सब्सिडी देनी पड़ेगी ताकि बिजली मज़ीद महंगी ना हो, इन्फ्लेशन रेट ज़्यादा ना बढ़े। अभी आपने देखा होगा I am F ने कहा कि जी दो हज़ार बीस के फरवरी में कि आप जो है वो और ज़्यादा बिजली के टैरिफ में बढ़ाएं, तो गवर्नमेंट ने मना कर दिया क्योंकि इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ता है, ठीक है। तो जब इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो फिर आपकी जो है वो कि जब आपका क्रूड ऑयल महंगा होगा तो अल्टीमेटली क्या होगा कि आप जो है वो गवर्नमेंट को सब्सिडी देनी पड़ेगी। जब गवर्नमेंट सब्सिडी देगी और पैसा नहीं दे पाएगी तो ऑयल डिस्ट्रीब्यूटर के पास पैसा नहीं पहुंचेगा। जब ऑयल डिस्ट्रीब्यूटर के पास पैसा नहीं पहुंचेगा तो ये ऑयल नहीं खरीद पाएगा। जब ये ऑयल नहीं खरीद पाएगा तो ये पावर जनरेशन को ऑयल दे नहीं पाएगा। पावर जनरेशन कंपनी ऑयल लेके बिजली बनाती है, ये बिजली नहीं बना पाएगी, ये बिजली नहीं बना पाएगी, डिस्ट्रीब्यूटर को नहीं दे पाएगी, डिस्ट्रीब्यूटर कंज्यूमर को नहीं दे पाएगा। यानी अगर आपका सर्कुलर डेप्थ आएगा, सर्कुलर डेप्थ क्या होगा कि गवर्नमेंट जो है वो पैसा नहीं दे पा रही, सब्सिडी का पैसा जो है वो इन लोगों को दे नहीं पा रही है, तो जिसकी वजह से एक सर्कुलर डेप्थ आ गया, यानी कि गवर्नमेंट ने पैसा नहीं दिया है, ठीक है। ये वो बकाया जाते हैं जो गवर्नमेंट को इन कंपनीज को देने हैं। तो जब ये सर्कुलर डेप्थ आ जाता है तो आपका विशियस साइकिल आ जाता है और आपकी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं होती है। तो ये आपका एक बहुत मेजर इशू है। अब हम बात करते हैं एनर्जी कंजर्वेशन मेजर्स की कि मेजर के आप क्या ले सकते हैं। सबसे पहला है कि आपको ट्रांसमिशन लाइन की कैपेसिटी बढ़ानी होगी। क्यों? क्योंकि आपके पास बारह हज़ार मेगावाट वो है जो आपके पास एक्सेस इंस्टॉल कैपेसिटी है जो आप यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं, ठीक है, और उसको आपको यूज करना है ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू। मीनवाइल आपकी जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो रैपिडली इंक्रीज हो रही है, उसको भी आपको कवर करने के लिए जो डिमांड आपकी बढ़ेगी आपको ट्रांसमिशन लाइन की कैपेसिटी बढ़ानी ही होगी। तो the first measure is increase transmission line capacity, then the second one is move toward renewable resources. बात वही है कि आपके नॉर्थ से जो है वो पानी फ्लो करता हुआ आ रहा है आपके साउथ तक। अगर आप देखें तो आपके पूरे पाकिस्तान के अंदर फ्लो आ रहा है पानी का, ठीक है, फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ। उस पोटेंशियल एनर्जी को आपको यूटिलाइज करना है। यूटिलाइज करके आपको जो है वो अपने हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट लगाने हैं, क्योंकि वो बिजली बहुत सस्ती होती है, आपकी जो कॉस्ट है वो भी नीचे आ जाएगी, और जब बिजली की कॉस्ट नीचे आएगी तो कैसे आपकी सारी चीज़ें डिपेंडेंट है वो मैं पहले बता चुका हूँ आपको। तो आपको कंस्ट्रक्शन करनी है हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम्स की, ठीक है। ये जो बात हो रही है डैम्स बचाओ, डैम्स बनाओ मुल्क बचाओ, that is appropriate.
Then आपका जो है वो सोलर एनर्जी के ऊपर आप आ सकते हो। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूं यहाँ पे कि जो आपके डैम्स हैं वो बहुत महंगे बनते हैं और आपकी जो इकॉनमी है वो इस टाइम बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देती कि आप जो है वो हैवी इन्वेस्टमेंट करो। तो सिक्सटीज़ में भी आपने जो डैम्स बनाए थे वो वर्ल्ड बैंक और जो है वो बाकी इदारों से पैसे लेकर बनाए थे, और अगर आप दोबारा आप पैसे लेंगे तो आप जो है फर्दर डेबिट में चले जाएंगे। तो फिर उसका अल्टरनेट क्या है? उसका अल्टरनेट है सोलर एनर्जी, जिस पे हम लोग आहिस्ता आहिस्ता आ भी रहे हैं। सोलर एनर्जी का फ़ायदा ये है कि आप जो है जो हीट आपकी ट्रांसमिट हो रही है सोलर से, जो जो फिशन रिएक्शन हो रहे हैं, फिशन रिएक्शन सन के अंदर, उसको आप यूटिलाइज कर लें, ठीक है। आप पॉइंट ये है कि आप जो है वो उस एनर्जी को कितना अच्छा एफिशिएंट यूटिलाइज कर सकते हैं। दुनिया में क्या हो रहा है, ईजियर ग्रिड एक्सेस है। ये क्या बात है कि आप जो है अपने घर में बड़ी बड़ी प्लेट्स लगा लें छत के ऊपर, आप बिजली बनाएं और आप डायरेक्ट कनेक्ट हैं ग्रिड के साथ, यानी कि जो बिजली आप बनाएंगे जितनी आपने यूज की वो हो गई, बाकी आप गवर्नमेंट को दे सकते हैं और गवर्नमेंट उसके बदले आपको जब चाहिए वो यूनिट आपको वापस भी कर सकती है और जो है वो आपको इनफैक्ट पैसे भी मिल सकते हैं उसके बदले। तो ईजियर ग्रिड एक्सेस जो है वो दुनिया में हो रहा है। आपके यहाँ इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि आपकी जो ग्रिड्स हैं, जो आपकी ट्रांसमिशन लाइन्स हैं, उनमें फ्लक्चुएशन जो है वो बहुत कम उसमें सलाहियत है कि वो फ्लक्चुएशन को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सके। तो इसकी वजह से आपकी वही अगेन ट्रांसमिशन लाइन जो है उसकी एफिशिएंसी अच्छी नहीं है। अच्छा, उसके बाद जो इरेडिकेशन ऑफ लाइन लॉसेज है, आपके अठारह पॉइंट तीन परसेंट लाइन लॉसेज हैं। अठारह पॉइंट तीन परसेंट वो बिजली है जो आप ट्रांसमिट करने के चक्कर में गवा देते हैं, इस्तेमाल ही नहीं होती है, ज़ाया हो जाती है। तो इसको आपको कम से कम करना होगा, ठीक है। आपकी एजिंग हो रही है इक्विपमेंट्स की, आप उसकी मेंटेनेंस करें, आप जो है वो अच्छी जो है वो कंडक्टिव तारे लगाएं जिसकी कंडक्शन अच्छी हो, जिसमें रेजिस्टेंस कम हो, ठीक है। तो ये आप कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा अभी आपने देखा होगा कि आपके यहाँ मैं बात कर चुका हूँ कि जो एल्यूमिनियम की वायर लग रही हैं घरों के सामने, उसमें जो है रेजिस्टेंस ज़्यादा है, तो उसकी वजह से लाइन लॉस बढ़ रहे हैं। पहले हम कॉपर पे थे, हमारे लाइन लॉसेस कम थे। क्वेश्चन वो ये है कि how to cope with current circular debt, पहली बात ये। दूसरी बात ये कि मैं यहाँ पे एक बात आपको बताना भूल गया कि I am F का क्या रोल है हमारी टैरिफ को जो है वो देने के अंदर, मतलब टैरिफ सेट करने के अंदर। I am F basically हमें लोन देता है। लोन देने के लिए वो हमारी इकोनॉमी को पहले रिव्यू करता है कि हमारी इकोनॉमी आया इस काबिल है कि वो लोन हमें दे, हम लौटा पाएंगे या नहीं। तो इसलिए वो हमारे ऊपर हमारे टैरिफ सेट करते हैं, क्योंकि उनको हमारी इकोनॉमिक कंडीशन को जो है वो रिव्यू करना होता है। अगर हम सलाहियत रखते होंगे लोन वापस देने की तो ही हमारी जो पेमेंट है वो हमें दी जाएगी। तो इस वजह से I am F जो है वो आपको रिकमेंड करता है कि आपकी पॉलिसीज़ के अंदर, और यहाँ पे ये बात डिस्कस करने का एक और मतलब है कि आपको पता लगे कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट कितनी मैटर करती है आपकी एनर्जी सेक्टर के ऊपर। तो ये चीज़ें आपने एनालाइज करनी है। आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, चैनल सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही मत भूलिएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफ़िज़।